नमस्कार दोस्तों, साहित्यिक कहानियों के इस चैनल kahaniyaanzindagiki पर मैं शैली आज आप सबके सामने लेकर आई हूँ सुश्री मृदुला गर्ग जी द्वारा रचित एक बेहद ही खूबसूरत, दार्शनिक और मानवीकरण से भरपूर कहानी लेकर। कहानी का नाम है Yahan Kamalini Khilti hai। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप सभी साहित्य प्रेमियों से अनुरोध है कि अगर चैनल पर पहली बार आए हों या अब तक ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए कहानी को सुनते हैं। वीराने में दो औरतें मौन बैठी थीं। पास पास नहीं, दूर, अलग, दो छोरों पर असंपृक्त। एक नजर देखकर ही पता चल जाता था कि उनका आपस में कोई संबंध न था। वे देश के दो ध्रुवों पर वास करने वाली औरतें थीं। एक औरत सूती सफेद साड़ी में लिपटी थी, पूरी की पूरी सफेद। रंग के नाम पर न छापा, न किनारा, न पल्लू। साड़ी थी एकदम कोरी, धवल, पर एहसास उजाले का नहीं, बेरंग होने का जगाती थी। मैली कुचैली या फिड्डी धूसर नहीं थी, मोटी झीनी भी नहीं, महीन बेहतरीन बुनी कती थी, जैसे मध्यम वर्ग की उम्र दराज शहरी औरतें आमतौर पर पहनती हैं। हाँ, थी मुसी तुसी, जैसे पहनी नहीं बदन पर लपेटी भर हो। बेख्याली में आदतन खुसी पटलियां, कंधे पर फिका पल्लू और साड़ी के साथ खुद को भूल चुकी औरत। बदन पर कोई जेवर न था, न चेहरे पर तनिक सा प्रसाधन, माथे पर बिंदी तक नहीं। वीराने में बने एक मझोले अहाते के भीतर बैठी थी वह। चारों तरफ से खुला, बिला दरो दीवार, गांव के चौपाल जैसा, खपरैल से ढका गोल अहाता। दरअसल वीराना वीरान था भी और नहीं भी। दो बीघा जमीन का टुकड़ा दो फुट ऊंची चार दीवारी से घिरा था। दीवार इंसान की बनाई हुई थी, इसलिए उसे वीराने का हिस्सा नहीं माना जा सकता था। पर उसकी गढ़न स्त्री की साड़ी जैसी बेरंग बेतरतीब थी।
यूँ कि उसका होना ना होना बेमानी था। वह बस थी, पेड़ पत्तों से महरूम, उस खारी धरती की निर्जन सारहीनता को बाँध कम करने के बजाय बढ़ा रही थी। उस ज़मीन को घेरते वक्त घेरने वाले का इरादा उसे आबाद करने का नहीं था। दिल की वीरानी को हरदम रौंदते यादों के काफिले को जीते जीते बाकी की ज़िंदगी जीने की कुव्वत पैदा करने के लिए जिस एकांत की ज़रूरत होती है, उसी को निजी बनाने की कोशिश थी। कभी कभी सुकून पाने को वीराने में ही ठौर बनाना पड़ता है। वैसा ही ठौर था वह मझोला छाजन। पर अचरज इंसानों को बसाने का जज्बा भले न रहा हो, फूलते फलते पेड़ लगाने का इरादा ज़रूर था। इरादा की उम्मीद, जिद या दीवानगी, जो था कारगर न हुआ। धरती में खार की पहुँच इतनी गहरी थी और निकास के अभाव में बरसात के ठहरे पानी की मियाद इतनी लंबी कि पेड़ों का उगना मुश्किल ही नहीं, करीब करीब नामुमकिन था। कुछ झाऊ और कीकर ज़रूर उगाते थे जब तब, पर जब और तब के बीच का फासला इतना कम होता कि पता न चलता कब थे कब नहीं। उगते, हरसाते, ललचाते और मुक्ति पा जाते। जब पहले पहल पहला झाऊ उगा तो बड़ी पुख्तगी के साथ इरादा उम्मीद बना कि बस अब वह भले भरे नहीं, पर जंगली पेड़ वहाँ हरे ज़रूर होंगे। और उसके एक आध साल बाद ज़मीन ममतामयी हुई तो फलदार पेड़ भी उग सकेंगे। झाऊ के बाद कीकर उगे तो उम्मीद भी उमकती चली गई, अंकुर से पौध बनती। सर्दी पड़ने पर कीकर पीले पड़कर सूख गए, झाऊ भी गिनती के दस बीस बचे। तब भी उम्मीद ने दम ना तोड़ा। लगा इस बरस पाला ज़्यादा पड़ गया, अगली बार सब ठीक हो जाएगा। जब अगले बरस भी सिलसिला वही रहा तो धीरे धीरे जंगली पौधों के पेड़ बनने से पहले गलने सूखने के साथ उम्मीद क्या जिद तक दम तोड़ गई।
दूसरी औरत छाजन के बाहर चार दीवारी के भीतर बैठी थी, हैंडपंप के पास। फिटदी पैबंद लगी कुर्ती और ढीली सलवार पहने थी। अरसा पहले जब नया जोड़ा बना था तो रंग ठीक क्या रहा होगा? क्या नहीं, कहा नहीं जा सकता। और जो हो, सफ़ेद वह कभी नहीं था। मैला कुचैला या बेतरतीब फिका हुआ अब भी नहीं। दुरुस्त ना सही, चुस्त ज़रूर था। देह पर सुशोभित। सीधी तनी थी उसकी मेहनत कश देह। उतनी ही जितनी पहली की दुखी, झुकी लुकी। ज़ाहिर था वह निम्न से निम्नतर वर्ग की औरत थी। गाँव की वह औरत जो दूसरों के खेतों पर फ़ी रोज मजदूरी करके एक दिन की रोजी रोटी का जुगाड़ करती है, पर खुदकाश्त ज़मीन न होने पर भी रहती किसान है। ज़मीन से जुड़ाव में, अपनी भाव भंगिमा में, वह इस ऊसर धरती के साथ पली बड़ी थी। उसे उपजाऊ से खार होते देखा था। कोई नहर बनाई थी सरकार ने, पर पानी के निकास का सही बंदोबस्त न होने पर खार इधर के खेतों की तरफ़ दौड़ा था और हरियल धरती को कल्लर बनाकर छोड़ा था। आदमकद पेड़ लगाने की ना उसने कभी उम्मीद की, ना किसी और ने जिद। उसने आस लगाई तो बस कमतर श्रेणी का धान उगाने वाले खेतीहरों की फ़सल की बुवाई कटाई की, जो कमोबेश पूरी होती रही दो एक सालों के फासले पर। जब सूखा पड़ता और फ़सल सिरे से गायब हो जाती तो सरकार राहत के लिए जहाँ सड़क पुल बनाती, वही मजूरी करने चली जाती। जिस दिन मजूरी नहीं, उस दिन कमाई नहीं, रोटी नहीं। बिला काम धाम आराम से बैठने की उसे आदत न थी। सोने और जागने के बीच सिर्फ़ काम का फासला जानती थी। इसलिए चंद मिनट बेकार क्या बैठी, आप से आप आँखें मुंद गई। इतनी गहरी सोई कि ओढ़नी बदन से हट सिर पर टिकी रह गई। निस्पंद बैठे हुए भी उसकी देह ज़िंदगी की थिरकन का भास देती रही। सांस का आना जाना, छाती का उठना गिरना, मानो उसकी रूहानियत के परचम हो।
कल उसने दूनी मजदूरी करके घर वाले और बच्चे के लिए कुछ रोटी प्यास बचा रखा था कि आज काम पर न जा, यहाँ बैठ पाए। ऐसा भाग कम होता था कि एक दिन में दो दिनों के गुजारे लायक अन्न जुट जाए। सब कुछ बरखा भरोसे जो था। सचमुच पिछले दो बरस बड़भागी बीते थे। पिछले बरस भी बरखा इतनी हो गई थी कि धान की फ़सल ठीक ठाक हो और उसे कटाई का काम मिलता रहे। और इस बरस इस बरस तो यूँ टूट कर बरसा था सावन कि बिला खेत ज़मीन हरिया लिया था जिया। तभी न कल दूनी मजदूरी का जुगाड़ हुआ और आज यहाँ बैठने आ गई। जानती थी पहली औरत आज आएगी। पिछले दो बरसों से आ रही थी। मुन्ने से पहले उसकी आँखें दीवार के परली तरफ़ टिकी थी। दीवार की बाँध में बंद कर उधर की निचली ज़मीन के गड्ढे खड्डों पर उमड़ उमड़ कर बरसा पानी जो ठहरा तो भरा पूरा पोखर बन लिया और उसमें खिलाए कमलनी के अनगिनत फूल, जहाँ तक वह जानती थी। और इस इलाके के बारे में शायद ही कुछ था जो वह नहीं जानती थी। तो इस बरस से पहले किसी बरस यहाँ कमलनी नहीं खिली थी। हे मैया, अजब माया है थारी। इस बरस कमलनी भी यूँ खिली जो बरसा पानी, अटा टूट। देवी पार्वती का चमत्कार नहीं तो क्या कहें इसे? वह जाने थी भली भात, पार्वती के कहे पर ही खिली थी कमलनी। यूँ घटा टोप। कहा होगा शिवजी से कि प्राण प्यारे खिला दो। छोरी खातिर उसकी नाई कमलनी। बाबा शंकर मना करते तो कैसे? सूरज छोरी की जो पार्वती की परछाई। दिप दिप मुख पर देवी जोगी मुस्कान लिए खत्म हुई थी। पल भर को जो छोरे का हाथ अपने हाथ से छूटने दिया हो। जैसे ही गाड़ी ट्रैक्टर से टकराई, सोने से छोरा छोरी मिट्टी हो गए। यह औरत जो दो बरस से यहाँ आया करे है, जाने क्या सोच बंजर को आड़ दे, बीज छटा करे है। छोरे की माँ है।
सफ़ेद झुकी औरत की आँखें उसकी देह की तरह बेजान नहीं थी। जब तक उनमें यादों का बरसाती अंधड़ सरगोशियाँ कर उठता। कभी काली आंधी की किरकिर धूल तो कभी सांवले मेह की झिलमिल टपकन। प्यार से पगे पल की याद कुलांच भरती कि विरह से सना उपरांत लपक कर उसे दबोच लेता। वह उन्हें पूरा नहीं खोलती थी, ना इधर उधर ताकने की इजाज़त देती थी। निगाहें यूँ नीचे झुकी रहती जैसे अपने दुख पर शर्मिंदा हो, पर इधर उधर ना देखने की कोशिश जितनी करे, प्रकृति को पूरी तरह पछाड़ कहाँ पाती थी। गाहे बगाहे नज़र फिसल ही जाती, यहाँ वहाँ। उसकी दूसरी कोशिश भी नाकाम रहती। बोझिल अधखुली आँखों को पूरी तरह मूंद या उम्मीद करने की कि इस वीराने में यादों के भंवर में डूब नींद आ जाएगी। एक आध दफ़ा यह तो हुआ कि भंवर से दो एक खुशनुमा लम्हे जहन में उभरे और बरबस होठों पर हल्की मुस्कान तिर गई, पर ज़्यादा देर टिकी नहीं। अनचाहे मनचाहे उगे छाऊं कीकर की तरह समाधिस्थ हो गई। बची रही चीखती चीखती एक आवृत्ति पहले गुजरी स्थिति की। कभी ऐसा भी हुआ कि अतकुली आँखों से उसने उम्मीद के इस वीराने को फल फूल से लदा देख लिया। बेर, कैर, करौंदों से नहीं, जामुन और आम के झुरमुट से हरियाया। पर भ्रम रहा भ्रम ही। दीवानगी में भी वह जाने रही कि वह दीवानगी थी। असलियत या सच्चाई नहीं, उन जबरन मुंदी अधमुंदी आँखों में जब नींद कभी न आई तो सपने कैसे आते? नहीं आए, इसी से दीवानगी को दीवानगी जाने रही और वीराने को वीराना। अब भी हमेशा की तरह उसने जबरन आँखें मूंदी तो छलावे सी मायावी नामालूम सी खुशबू ने पलकों पर दस्तक दी। कहाँ से आई खुशबू? क्या आँख लग गई? सपना आ बैठा उसके रुमाल का रूप ले भीगी पलकों पर। आँखें औचक खुली तो इधर उधर भटक भी ली।
उसने देखा ज़मीन को घेरे जो दो फुटी दीवार खड़ी थी, उसके दूसरी तरफ़ बाहर पानी ही पानी था। इतना पानी। हाँ होता है। देख चुकी है ना दो बार। बरसात होने पर उम्मीद का यह वीरान बगीचा, पानी से भरा उथला नाला बन खुद अपने पेड़ पौधों को निकल जाता है। पर यह मौत का साया फेंकता पानी नहीं, कुछ और है। इसमें तो बेशुमार कमलनी खिली है, दर्जनों, बीसियों, सैकड़ों की तादाद में। वह चौंक कर खड़ी हो गई, कमलनी, यहाँ जहाँ कुछ खिलता नहीं। समझी, आखिरकार उसे नींद आ ही गई और यह सलोना सपना दिखला गई। मंत्रमुग्ध वह उठी और यंत्रबद्ध कदमों से दीवार के पास पहुँच गई। कमलनी बदस्तूर खिली रही, मन के तिलस्मी पेड़ों की तरह बिलाई नहीं। उस पार जाने के लिए वह दीवार में हैंडपंप के पास बनी फांक की तरफ़ बढ़ी तो वहाँ एक स्त्री मूर्ति देख स्तब्ध अवसन्न रह गई। कहाँ से आई यह प्रतिमा? उसने तो लगवाई नहीं। करुणा से ओत प्रोत देव मूर्ति तब कौन लगा गया? किसने तराशी ऐसी दिलकश? उसकी सांस रुक गई। मूर्ति की छाती उठती गिरती सांस से हिल रही थी। यह तो ज़िंदगी की हलचल से लबालब, बादामी आँखें पूरी खोल सपनों में खोई उसकी बहू थी। ज़िंदा, पर उसे तो उसने खुद अपने हाथों। सिर में घुमेर उठी और वह चक्कर खा वहीं उसके बराबर में ढह गई। पसीने से तरबतर बदन से चिपकी साड़ी का पल्लू कंधों से लरस दूसरी औरत की ओढ़नी की तरह ज़मीन पर बिछ गया। वह बेखबर उढंगी पड़ी रही। उस औरत ने करुण वात्सल्य से भीगी दृष्टि उस पर डाली, पर अपनी जगह से हिली नहीं। सहारा दे उसे उठाया नहीं। सिर आँखों में थाम उसने खुद को संभाला और अपनी उसी झुकी दुखी जीवन से हताश मुक्ति की तलाश में दिग्भ्रमित मुद्रा में बैठ गई। निगाह बरबस ऊपर उठी तो दूसरी औरत की स्निग्ध नज़र से जा टकराई।
नज़र के साथ चेहरा आँखों की राह जहन में पहुँचा तो हाहाकार करते दिल ने समझा, वह नितान अजनबी औरत थी। निश्चल रहकर भी अपनी सांसों के स्पंदन से उस निष्कंप सन्नाटे को आबाद कर रही थी। खुली बादामी आँखों उसी मंजर को ताक रही थी, जिसे सपना जान मोह पाश में बंधी वह फिर फिर देखने की पगलाई ख्वाहिश लिए चली आई थी। उसकी सांझा नज़रों के सामने हर तरफ़ कमलनी ही कमलनी थी। दोनों पास पास मौन बैठी एक दिशा में ताक रही थी। पहली औरत अपने से बेखबर थी और दूसरी से भी, पर दूसरी पहली से पूरी तरह खबरदार थी। स्नेहिल ममता में रची पगी दृष्टि जब तब उस पर डाल वापस कमलनी के घटाटोप की तरफ़ मोड़ लेती। कितना वक्त गुजरा, कुछ पल, चंद लम्हे, एक घंटा, एक पहर, कौन हिसाब रखता। बेख्याली में गुम पहली औरत भला क्या कयास लगाती। कितने बरस बीते वहाँ। लगा रेत की मानिंद हाथों से फिसली पूरी ज़िंदगी बीत ली। याद आया, यहाँ सांप के एक जोड़े ने बसेरा किया था। केंचुल छोड़ एक दिन सरक लिए, फिर नहीं लौटे। मोर मोरनी भी भटक आए थे एक बार, जब बरसात से पहले कुछ पेड़ उम्मीद बन उगे थे। वे भी चले गए ना लौटने के लिए। वही बार बार लौट आती है यहाँ। कब हुआ था वह सब? क्या पिछले साल ही? अब कहाँ थे वे? यहीं कहीं थे, आसपास या गए? सब गए, सब के सब। दूसरी बेखबर नहीं थी, आश्वस्त थी कि दिन ढलने में अभी वक्त था। साँझ उतरने पर जब कमलनी पंखुड़ियाँ समेटना शुरू करेगी तभी घर पलट पाएगी। सोचकर ही वीराने में पांव रखा था। उसे पता था छोरे की माँ छोरे की पुण्यतिथि पर सांझ घिरने पर ही वहां से पलटती थी। कमलनी कल फिर खिलेगी सूरज उगने के साथ, पर पार्वती अपने शिव को साथ ले जो गई सो गई। दो बरस बाद ये सौगात भेजी माँ के लिए, ढेरों ढेर कमलनी के फूल। यहीं से पानी ले जाती थी गांव भर की औरतें। इस बरस हर जबान पर यही नाम था, Yahan Kamalini Khilti hai।
बरसात बाद के अगहन महीने की दोपहरी का तेज ताप, जिसमें हरिण भी काले पड़ जाते हैं, मध्यम पड़ना शुरू हुआ तो दमकती चमकती कमलनी स्त्री की आर्द्र दृष्टि की तरह सौम्य दिखने लगी। उसने अचकचा कर ऊपर आसमान की तरफ देखा। हाँ, सूरज चलाचली की ओर बढ़ रहा था। उसने ओढ़ने सिर से खींच पूरा बदन ढका और असमंजस भरी निगाह से पास बैठी औरत को निहारा। निहोरा अब भी था उसमें, पर हल्की दुविधा का भास लिए। थिर मूरत में हरकत हुई तो पहली औरत माया जाल से निकल ठोस जमीन पर आ गिरी। पर कमलनी वे तो अब भी खिली थी। कुछ सिमटी सकुचाई जरूर थी, नई दुल्हन की तरह, पर थी सब की सब वहीं मगन मन पानी के ऊपर तैरती। नहीं, मायावी नहीं था वह लोक जिसमें विचर वह अभी अभी लौटी थी। कमलनी थी, वाकई थी। बेध्यानी टूटी तो जो पहले नहीं सूझा था अब सोच बैठी। कौन थी वह औरत, यहाँ क्यों बैठी थी? हैंडपंप से पानी लेने आई होगी। इस खारे इलाके का पानी भी खारा था, कुओं का ही नहीं, गहरे खुदे नलकूप का भी। वह खुदवा कर देख चुकी थी, मीठा पानी सिर्फ सरकार की कृपा से मिलता था। उसकी जमीन पर था मीठे पानी का एक हैंडपंप। उसी ने कह सुनकर लगवाया था। सुबह सकारे गांव की औरतें उसमें पानी भरने आती थीं, पर इतनी देर रुक ठहर कोई बैठती न थी। भागती दौड़ती आई, पानी भरते भरते आपस में दो बोल बोले और चल दी। कभी वह नजर आ गई तो शर्मीली सी दुआ सलाम उससे भी कर ली। बस उठने उठने को होती दूसरी औरत बैठी थी अब तक, पर उसके बदन की कसमसाहट पहली को उठने पर आमादा कर रही थी। क्या वे किसी काम के सिलसिले में आपस में टकराई थी? याद आया, एक बार एक स्वयंसेवी संस्था से दो औरतें यहाँ आई थीं। गांव की औरतों को क्या कुछ बतलाने। बड़ी मुश्किल से औरतों को इकट्ठा किया था, पर बात आगे बढ़ी न थी। कैसे बढ़ती? औरतें चाहती थी रोजगार और वे देती थी मात्र सलाह।
तो उसने क्या किया? कुछ नहीं, सोचा भी नहीं कि कुछ कर सकती थी। फिर एक बार, अरे पिछले बरस ही तो धान की थोड़ी सी फसल भी हुई थी इस जमीन पर। कुछ औरतें काट ले गई थी, उनमें रही होगी यह भी। पर आज एक बरस बाद इतनी देर से यहां क्यों बैठी है? कौन है यह? क्यों है? कौन हो सकती है? गरीब घर की किसान औरत? और क्या? पर आंखों से झरती कण कण अनुकंपा, सीधी तनी कृश देह से तरंगित वत्सल राग, पैबंद लगी फिड्डी पोशाक में दिप दिप करती देवी सी आकृति, उसकी बहू नहीं, पार्वती है यह साक्षात। वही वही, और कोई नहीं। कुछ पल गुजरे, एक पहर और बीता। सूरज अवसान की तरफ बढ़ा। कमलिनी सकुचाई, माया जाल तिड़कता चला गया। इतना कि तमाम संकोच झिझक के बावजूद सपन लोक से बेवफाई कर वह जमीनी सवाल कर बैठी, कुछ चाहिए? ना, उसने कहा। सोचा इकली कैसे बैठोगी?